राडिस्तान में आदिवासियों के डिने टेस्ट को लेकर दिये गए बयान पर शुक्षा मंत्री मदल दिलावर अब खिरे हुए नजर आ रहे हैं और प्रदेश भर में विरोध के स्वर उठने लगे हैं भील प्रदेश मुक्ती मोचा के आवहान पर भी आदिवासि समुदाय प्रदेश फर में उपखंड और जुलाइ स्थर पर विरोध प्रदेशिन कर रहे हैं और लगातार सोशल मीडिया पर भी इसके लिए कैम्पेण चलाय जारा है शिक्षा मंत्री मदन दिलावर से माफी की मांग की जा रहे हैं आदिवासि समाज के लोग शिक्षा मंत्री का पुतला दहन करके ग्यापन सौप कर इस्तितिक ही मांग भी कर रहे हैं शिक्षा मंत्री मदन दिलावर के आदिवासियों की संबंद में दे गए बयान से उपजे हालात के बाद उनके घर की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। आपको बदा दे कि दिलावर की रंग बाड़ी आवास पर विशेज जापत तयार किया गया है। आपको बदा दे कि राजिस्तान में भारत आदिवासी पाठी के नेताओं के खुद को हिंदू नहीं मानने के बयान पर दिलावर ने डियने की जाँच का बयान दिया। इस बयान के बाद पूरे प्रदेश में अब विरोत के स्वर काफी तेज हो चुके हैं। लगातार आदिवासी समाच के लोग अब शिक्षा मंत्री मदन दिलावर के स्थिफे की मांग कर रहे हैं। प्रदेश भर के अलग-अलग हिस्सों से शिक्षा मंत्री के इस्तीफी के नाम एक पत्र मुख्यमंत्री और राजिपाल को भी सौपा गया है। और यही नहीं राजिस्तान के तमाम जिलों से भील आदिवासी समाच से तालोक रखने वाले युवाओं ने अपने ब्लड सेम्पल दिया है। और यही नहीं ये भी कहा गया है कि जल्दी बड़े स्तर पर ब्लड सेम्पल देने के लिए भ्यान शुरू किया जाएगा। आपको ये भी बदा दे कि शिक्षा मंतरी मदन दिलावर के बयान के बाद सांसद राजकुमार रोट ने भी डियने जौच के लिए प्रतिक आदिवासी की घर से सेम्पल लेकर मंतरी को भिजने के लिए भ्यान शुरू करने की बात कही थी। इसके बात सोचल मीडिया पर भी लगातार इसके लिए कैमपेंग चुलाय जा रहा है मदन दिलावर को बरखास करो इसके साथ साथ में मदन दिलावर मुर्दवाद की नारे भी लगातार प्रदेश भर में लगाय जा रहे हैं। और यही नहीं इसके बीच में कॉंग्रिस का भी फुल सपोर्ट अब आदेवासी समाज को मिल रहा है कॉंग्रिस के कई नेता आदेवास्तियों के पक्ष में बोलते हुए नजर आ रहे हैं। तांसा ख़वरों के लिए बिजिट करें दफेक्ट इंडिया की वेबसाइट और डाउनलोड करें दफेक्ट इंडिया एप।